स्वागत है आपका एक और वीडियो एनालिसिस सेशन में 5 सर्कल टीम द्वारा। आज हम जो एनालिसिस करने जा रहे हैं वो प्योरली बेस्ड है पैरेलल चैनल्स पे। देखते हैं कि कैसे पैरेलल चैनल्स की मदद से हम कितनी स्ट्रेंथ होती है पैरेलल चैनल में और कैसे उनकी मदद से हम पूरे स्टॉक का एनालिसिस करते हैं। क्या हम फ्यूचर के प्राइसेस जो है वो एंटिसिपेट कर सकते हैं पैरेलल चैनल की मदद से, ये भी पता करेंगे। तो शुरुआत करते हैं। तो मेरा नाम शरद है, करते हैं अपना नया एनालिसिस शुरू। स्टॉक का नाम है जिसको एनालाइज करने वाले हैं हम, SAIL, Steel Authority of India Limited. अगर आप लोगों को याद होगा कि राहुल सर कई बार अपने लाइव सेशंस में भी और दूसरी जगह पे भी और चैनल्स पे भी ये बता चुके हैं कि SAIL एक मल्टी बैगर स्टॉक है और आने वाले समय में बहुत अच्छे प्राइसेस जाने की उम्मीद है। ऑलरेडी मल्टी बैगर तो बन चुका है क्योंकि 2020 की गिरावट में 20 रुपये तक नीचे आया था और आज की डेट में 117 रुपये के आसपास है। तो शुरू करते हैं चैनल से जर्नी। तो जैसे आप देख सकते हैं कि ये चैनल मैंने लगाया है, अच्छी तरह से काम कर रहा है। इसी की कॉपी एक इसको उठा के नीचे मैंने रख दिया तो ब्यूटीफुली काम कर रहा है, पूरा हर जगह से मैच हो रहा है हमारा। इससे पता चलता है कि लेजिटिमेट चैनल है। अब तीसरे चैनल की तरफ चलते हैं तो आप ये देखेंगे कि हाइज और ये लोज मिल रहे हैं हमें। फिर इसके बाद हम चलेंगे फोर्थ चैनल की तरफ। मैं इसी को उठा के यहाँ से इन दोनों को मैच करके इसके रेफरेंस से ये एक चैनल बनाता हूँ। तो यहाँ से हमें पता चलता है तो हमें क्या मिल रहा है कि अभी निकट नियर फ्यूचर में एक 200 रुपये तक जा सकता है। उसके बाद में फिर 310, 300 तक जा सकता है। उसके बाद में ऊपर देखते हैं कि अब ये ऊपर वाला कैसे कुछ और भी मिलता है हमें या नहीं। अब देखिए ये तो चैनल मैंने बना दिया, इसके अलावा भी एक चैनल है जो काम कर रहा है, बड़ा चैनल। आप ये देखेंगे कि दो मेरे को अच्छे से सपोर्ट मिले हैं और एक रेजिस्टेंस मिला है, परफेक्टली काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एक ये 1400 के आसपास का मेरे को एक लेवल मिल रहा है। तो एटलीस्ट अगर आप SAIL में हैं और SAIL आपके पोर्टफोलियो में है तो आपको 1400 यानी कि 1400 से पहले बिल्कुल भी नहीं निकालना है। बीच में कुछ अप्स एंड डाउन्स आते रहेंगे और ये नहीं है कि 1400 का जो लेवल है वो कल आ जाएगा, इसमें समय लग सकता है, कुछ साल भी लग सकते हैं। तो पेशेंस रखिए, बने रहिए SAIL में, बहुत अच्छी क्वालिटी है, आगे आने वाले समय में काफ़ी अच्छा दिख रहा है। मिनिमम 1400 है, ऊपर के जो लेवल्स है और भी ऊपर आ सकते हैं, अभी उससे ज़्यादा की बात नहीं करेंगे। तो सलाह यही है इसमें कि इसमें बने रहना चाहिए। जाने से पहले मैं एक डिस्क्लोजर दे दूं कि ये कोई बाई और सेल कॉल नहीं है। हमारा काम है एनालिसिस करके वीडियो द्वारा वीडियो द्वारा आप लोगों को एजुकेट करना, तो इसे रिकमेंडेशन ना माने बाइंग और सेलिंग की। और हम सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं है, तो अगर आप कोई भी डिसीजन लेते हैं कुछ भी बाई या सेल करने का, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लें। हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, आप क्या देखना पसंद करते हैं, आपको किस किस स्टॉक का एनालिसिस कराना है या आप कहीं फंसे हुए हैं, तो हम कोशिश करेंगे उस पर वीडियो बनाने की। धन्यवाद।